हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही चैनल Shiv Shanti Classes में। इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर सिक्स त्रिभुज का ये हमारा पार्ट नंबर 55 वीडियो है। इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 6.5 के पहले जो Example नंबर 10 है उसे हम अच्छे से कंप्लीट करते हैं। तो चलिए चलते हैं Example नंबर 10 की ओर। तो ये रहा हमारा Example नंबर 10। तो पढ़ते हैं Example नंबर 10 क्या कह रहा है। उदाहरण 10, आकृति 6.48, ये रहा हमारा आकृति 6.48, ठीक। तो उसमें क्या बोला है, एंगल ए सी बी, जो हमारा एंगल ए सी बी, ये वाला एंगल, ये पूरा एंगल कितना दिया है, 90 डिग्री है, ठीक। तथा जो सी डी है, सी डी है वो क्या है, परपेंडिकुलर है ए सी के, लंबवत है ए सी के, लंबवत अर्थात परपेंडिकुलर क्या है, ए बी पर क्या है, परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर अर्थात जो सी डी लाइन है वो ए बी पर क्या है, 90 डिग्री का भी कोण बना रहा है, ठीक। इसका मतलब होता है ये। अब सिद्ध क्या करना है, अर्थात प्रूफ क्या करना है, ये तो हमारा गिवन पार्ट हो गया, अर्थात दिया हुआ भाग हो गया। अब हमारा सिद्ध क्या करना है, प्रूफ क्या करना है कि बी सी स्क्वायर, जो हमारा बी सी स्क्वायर है upon A C square, A C square, B C square upon A C square equal to B D upon A D, B D upon A D, ये हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। तो चलिए प्रूफ करते हैं, ठीक। तो हम सबसे पहले लेते हैं कौन कौन सा Triangle, Triangle ए सी डी, कौन सा Triangle, Triangle ए सी डी, ठीक। और दूसरा Triangle लेते हैं हमारा बड़ा वाला Triangle, कौन सा, Triangle ए बी और सी, Triangle ए बी सी। तो आप पहले थ्योरम में पढ़ चुके हैं, यदि जो रेगुलर बच्चे होंगे वो थ्योरम जानते होंगे कि यदि कोई समकोण के जो समकोण वाला पॉइंट है उसके सामने यदि एक परपेंडिकुलर लंबवत खींच दिया जाए तो ये जो त्रिभुज होते हैं छोटे वाले वो बड़े वाले मेन त्रिभुज के क्या होते हैं, similar होते हैं। तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, ये दोनों Triangle क्या हो जाएंगे, similar हो जाएंगे। जब ये दोनों Triangle क्या हो जाएंगे, similar होंगे, तो क्या होगा, ए सी अपॉन क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा, बराबर ए डी अपॉन हो जाएगा ए सी, ठीक। तो इसके आगे क्या हो जाएगा, जब ये हो जाएगा तो आप कह सकते हैं कि ए सी स्क्वायर हो जाएगा बराबर A D into A B, ठीक। ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ए सी स्क्वायर हो जाएगा, ए सी का ए सी मल्टीप्लाई होगा तो, और बचा हुआ भाग A B dot A D हो जाएगा, ठीक। ये हमारा क्या हो जाएगा, प्रमेय 6.7 से आ गया, जो हमने प्रमेय 6.7 कंप्लीट किया था उसमें से हमारा ये पॉइंट आ चुका है, ठीक। आगे देखिए, ये पॉइंट को ध्यान रखिएगा। उसके बाद हम क्या लेंगे, Triangle कौन कौन सा लेंगे, Triangle बी सी डी और Triangle ए बी सी, अर्थात बी सी डी। अब इस वाले Triangle के साथ करेंगे, इस वाले Triangle को इस बड़े वाले Triangle से क्या होता है, हमेशा similar होता है, ये चीज आपको जानते हैं। जब similar होगा तो क्या हो जाएगा, B C upon A B equal to हो जाएगा B D upon B C, ठीक। तो जब क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो आप जानते हैं बी सी का बी सी से गुणा होगा तो क्या हो जाएगा, बी सी का स्क्वायर बराबर बचेगा A B into B D, ठीक, A B into B D. अब ये पॉइंट आ गया हमारा दूसरा, ये हमारा क्या था, पहला पॉइंट था, ठीक, और ये आ गया हमारा दूसरा पॉइंट। यहां तक किसी को दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। अब हमें क्वेश्चन पे ध्यान देना है। क्वेश्चन को आप देखिए, क्वेश्चन में क्या करना है, B C square upon A C square बराबर B D upon A D बताना है। तो बी सी स्क्वायर कहाँ पे है, बी सी स्क्वायर ये रहा और ए सी स्क्वायर ये रहा। तो आपको क्या करना है, इक्वेशन दो बटे इक्वेशन एक, इक्वेशन दो अपॉन इक्वेशन एक, ठीक, ऐसे करना है। तो इक्वेशन दो क्या है, बी सी इस साइड को इस साइड से स्क्वायर करेंगे और जो सामने इस साइड वाला है तो इस साइड वाले से स्क्वायर करेंगे। तो क्या हो जाएगा, इस साइड के क्या हो जाएगा, बी सी स्क्वायर अपॉन क्या है, ए सी स्क्वायर, क्या हो जाएगा, ए सी स्क्वायर हो जाएगा, बराबर क्या है, बी सी स्क्वायर के सामने क्या है, A B dot B B D upon जो ए सी के साथ है वो क्या है, A D dot A B, A D dot A B. तो यहाँ से ए बी और ए बी क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो यहाँ पे बचेगा क्या, आप देखिए यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा क्या, A B C square upon A C square, यही ना, B C square upon A C square बराबर क्या हो जाएगा, B D upon A D, क्या हो जाएगा बराबर में B D upon A D. I think यही हमें प्रूफ करना था। क्या, आप क्वेश्चन में देखिए, B C square upon A C square equal to B D upon A D, क्या B D upon B D upon A D, ठीक। तो यही हमें क्वेश्चन में क्या करना था, प्रूफ करना था। यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो चुका है अच्छे से एग्जाम्पल नंबर टेन। तो यहाँ तक यदि कोई दिक्कत है तो आप अपने जो कमेंट बॉक्स है में वहाँ पे आप बता सकते हैं, या कभी व्हाट्सअप नंबर है वहाँ से भी आप पूछ सकते हैं, ठीक। जो बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ये सब्सक्राइब बटन नीचे आपके लिखा होगा, वहाँ आप सब्सक्राइब में क्लिक कर देंगे तो बगल में बेल आइकन आएगा, बेल आइकन भी आप प्रेस कर दीजिए, ठीक। और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक आप इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी बच्चे इस वीडियो का फ्री में फ़ायदा उठा पाएँ, ठीक। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एग्जाम्पल नंबर इलेवन के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि सभी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें।